गाइस मैं कैसी लग रही हूँ इस ड्रेस में? आपको पता ही है, आपको तो मैं अच्छी ही लगूँगी। तो आप मेरी मम्मी की।
ये ड्रेस बहुत ही प्यारा है, tulip salwar है और इसके ऊपर कुर्तियाँ बहुत ही प्यारी लगती है। अगर आप सबको सीखना है, बनाना है तो जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। और किस तरह से हमें बनाना है, चलिए हम बनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये अपनी पुरानी साड़ी ले ली है, ये कॉटन की मेरी पुरानी साड़ी थी तो मैं इसी साड़ी से ही बनाऊंगी। अगर आप सबको ये साड़ी नहीं है तो आप कपड़े से भी बना सकते हैं, तो बट मेरे कॉटन साड़ी बहुत ही प्यारी लग रही थी। तो यहाँ पर मैं पहले चलती हूँ, अपना ये वाला बॉर्डर निकाल लेती हूँ। तो बॉर्डर हमें लगभग टू मीटर का फैब्रिक तक हमें निकाल लेना है। तो यहाँ पर से हम बॉर्डर कट कर लेते हैं। अब यहाँ से मैंने बॉर्डर cutting कर लिया है। cutting करने के बाद यहाँ पर हमें फ़ोल्ड करना है। तो फ़ोल्ड करने पे यहाँ पे हमें अपना मेज़र लेना है। तो हमने मेज़र अपना रखा है। हमें पूरी लंबाई जो tulip salwar बनती है उसकी लंबाई हम अपने हिसाब से रखेंगे। जैसे कि हमें छोटी बच्ची के लिए बनाना है, सेवन ईयर बच्ची के लिए, तो इस तरह से पहले हमें फ़ोल्ड कर लेना है। जिस तरह से ट्रायंगल से फोल्ड किया जाता है अम्ब्रेला कट के लिए, सेम उसी तरह से हमें फोल्ड करना है। अब यहाँ से अब हम लंबाई रखेंगे। लंबाई हमें रखना है ट्वेंटी सेवन इंच। तो पूरा हमारा टोटल ट्वेंटी सेवन इंच है। टू इंच का हमारा यहाँ पर बेल्ट लगेगा, टू इंच मैं माइनस कर दूँगी और इस तरह से ट्रायंगल शेप में हमें इस तरह से कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से निशान लगा दिया है राउंड में। अब चलते हैं cutting कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं ये cutting कर ले रही हूँ और यहाँ नीचे साइड हमें टू इंच पे यहाँ पर जो निशान मैंने लगाया है, अब हमें इस तरह से बराबर करते हुए थोड़ा सा हमें राउंड कट करना है। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर राउंड कट कर लिया है। अब यहाँ पर मुझे दो पार्ट कर लेने हैं। तो मेरे दो पार्ट दोनों पैर का कटा हुआ है, यहाँ से मैं अलग कर लेती हूँ। तो अब यहाँ पर हमें जब अलग हो गया तो दो पार्ट हम अलग अलग कर लेते हैं और यहाँ पर इस तरह से फोल्ड करके रख लेते हैं। तो अब चलते हैं इस पर हमें लेस लगाना है। यहाँ पर देखिए इस तरह से हमारा बनेगा, इस तरह से बीच का सेंटर लेना है और यहाँ पर लेस लगानी है। तो ये हमारा लेस है, रेड कलर का लेस समोसे वाला है, तो हम ये लेस लगा, लेस आप कोई भी ले सकते हैं। और यहाँ पर देखिए इस तरह से हमें लगाना है। एक साइड हमें पूरे में लगाना है, दूसरे साइड हमें यहाँ से यहाँ तक लगाना है। यहाँ पर हमने नापना है टेन इंच और बाकी हमें एक ही साइड लेस को लगाना है। तो उल्टे साइड हमने लेस को रखा है और इस तरह से सिलाई लगाना है।
तो यहाँ पर देखिए मैंने ये लेस को उल्टे साइड रखा है कपड़े पे, ऊपर के साइड से हमें सिलाई लगानी है। तो पूरे में इसी तरह से हम सिलाई चलते हैं, लगा लेते हैं। यहाँ पर हमारा मोहरी आएगा तो मोहरी हमें राउंड में है तो इस तरह से हमें राउंड करते ही जाना है और सिलाई लगा लेना है। तो इस तरह से मैंने राउंड किया और यहाँ तक सिलाई लगा। जहाँ पर मैंने निशान लगाया है टेन इंच का, वहाँ से निशान लगा, जहाँ पर लगाया वहाँ पर सिलाई हमने कर लिया। अब हमें इस तरह से पलट कर एक सिलाई और लगा लेना है। तो यहाँ पर चलते हैं हम इस तरह से अंदर के साइड पलटी करते हैं और एक सिलाई और लगाते हैं। तो इस तरह से हमारी लेस की फिनिशिंग अच्छे से आएगी। तो यहाँ पर देखिए मैं एक सिलाई और लगा लेती हूँ पूरे एंड तक। तो दोनों पैर का मैंने इस तरह से लेस लगा कर रेडी कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने दोनों पैर को रेडी कर लिया। अब यहाँ पर इस तरह से हमें फोल्ड करना है, यहाँ पर रखना है इस तरह से। ऊपर वाला लेस जो हमारा है ये वाला हमारा ऊपर रहेगा और जिसमें लेस नहीं लगा वो नीचे रहेगा। अब यहाँ से हमारा मोहरी रखना है तो मोहरी हम सिक्स इंच पर रखेंगे। तो यहाँ पर हम सिक्स इंच का मोहरी रख रहे हैं और यहाँ पर इस तरह से रखते हुए यहाँ से यहाँ तक हमें सिलाई लगानी है। तो सिक्स इंच का ये मोहरी है तो यहाँ पर मैं चौक से निशान लगा देती हूँ और यहाँ इस तरह से पकड़ना है। यहाँ पर देखिए यहाँ से यहाँ तक हमें इस तरह से कपड़े को अंदर करना होता है अब सिलाई लगाना होता है। पहले चलते हैं हम पिनअप कर लेते हैं। तो यहाँ बराबर करते हुए हम पिनअप कर लेते हैं और यहाँ पर एक पिनअप और कर लेते हैं। इस तरह से पिनअप करने के बाद इसी के ऊपर हमें सिलाई लगानी है यहाँ से, और दूसरे पैर का भी सेम इसी तरह से यहाँ से रखना है। नीचे वाला हमारा जिसमें लेस नहीं लगा उसे नीचे रखना। अब इस तरह से चलते हैं हम सिलाई लगा लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए हम सिलाई लगाते जा रहे हैं और पिन हमारा निकलता जाएगा। ऊपर के साइड से हमें पूरे एंड तक सिलाई लगाना है। तो tulip salwar बनवा बनाने के लिए बहुत ही आसान ट्रिक है। अगर आप सबको अच्छा लगेगा तो कमेंट करके बताइएगा। और यहाँ पर देखिए मैंने निशान लगाया था और यहाँ पर अब थोड़ा सा हमें पक्का कर लेना है। यहाँ पर चौक का जो मैंने निशान लगाया है यहाँ पर पक्का कर लेते हैं। इस तरह से पक्का कर लेते हैं। दूसरे पैर का भी सेम इसी तरह से हम सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से हमने सिलाई लगा के एक पैर का रेडी किया, दूसरा पैर का हमें सेम इसी तरह से रेडी कर लेना है। तो चलते हैं हम यहाँ पर भी सिलाई कर लेते हैं दूसरे पैर को। तो यहाँ पर मैंने दोनों पैर को सिलाई करके रेडी कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मेरी मोरी बनी है। अब यहाँ पर अब हमें दोनों पैर को इस तरह से रख लेना है। अब यहाँ पर हमें अपना आसन लेना है। तो दो इंच हम बेल्ट रखे हैं और यहाँ से हमें टेन इंच। छोटे बच्चे के लिए मैंने टेन इंच का आसन लिया है पूरा और यहाँ पर इस तरह से राउंड करते हुए ये वाला पार्ट हमें cutting कर लेनी है। तो चलते हैं हम पहले cutting कर लेते हैं। तो ये मेरा आसन है, आसन हमने कट कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए इस तरह से पकड़ना है और ये वाला पार्ट इस तरह बीच से हमें मिलाना है और यहाँ इस साइड से और इस साइड से हमें पूरे में सिलाई लगा लेनी है। तो चलते हैं, पहले हम सिलाई लगा लेते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने सिलाई लगा कर रेडी कर लिया है। अब रेडी करने के बाद अब यहाँ पर देखिए हमें कुछ प्लेट्स ले ले हैं। तो यहाँ पर टू इंच टू इंच पे हमें प्लेट्स लगाने हैं। तो यहाँ पर दोनों साइड से हमें टू इंच टू इंच का प्लेट लगाना है। तो इस तरह से हम प्लेट लगा लेते हैं, पिनअप कर लेते हैं, फिर इस पर सिलाई लगाएंगे। आगे के साइड ही हमें इस तरह से पिनअप करना है। यहाँ पर इस तरह से पकड़ना है और सिलाई लगाते जाना, पिनअप कर लेना है। पिनअप करने के बाद अब हम यहाँ पर देखिए इस तरह साइड में भी हम कर लिए हैं। तो हमारा घेर इस तरह से आएगा। कमर हम अपने हिसाब से रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने अब बेल्ट लगानी है टू इंच का, तो ये मैंने ये फोर इंच का ये ले लिया है कपड़ा और इस तरह से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद अब यहाँ पर देखिए हमारा थर्ट थ्री इंच का है तो हाफ इंच हमारा सिलाई में जाएगा। और यहाँ पर मैंने फोल्ड कर लिया। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हमें सिलाई लगानी है। तो पहले हम चलते हैं बीच का सेंटर निकालते हैं। यहाँ पर बीच सेंटर निकालते हुए हमें पिनअप कर लेना है। दोनों साइड से मैंने यहाँ पर पकड़ा और यहाँ पर पिनअप कर लिया। अब इस पर हमें राउंड में ही सिलाई लगा लेनी है। तो पूरे में इसी तरह से हम चलते हैं, पहले सिलाई लगा लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। सिलाई लगाने के बाद एक सिलाई हमें ऊपर से और लगा लेना है। पिनअप हमारे पिन को निकाल लेना है और यहाँ पर सीधे के साइड से एक सिलाई और कर लेना है इस पर। तो इसी तरह से मैंने सिलाई लगा लिया। अब हमें लास्टिक लेना है। लास्टिक हम अपने कमर के हिसाब से लेंगे, तो हमारे बच्चे की कमर जितनी होगी उतना हम उसके हिसाब से ले लिए। और यहाँ पर हम सिफ्टी पिन के से ऐसे अंदर करते पूरे एंड तक कर लेंगे। यहाँ पर मैंने निशान लगाया था, कट कर लिया है। कट करने के बाद अब यहाँ पर हमें सिलाई लगानी है। तो इस तरह से पकड़ना है हमें दोनों पार्ट को और इस पर सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पर सिलाई लगाने के बाद इस तरह से हमें पूरे कपड़े को इस तरह से बराबर कर लेना है। बराबर करने पर बीच में हम लास्टिक पर एक सिलाई और लगाएंगे और खींचते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। तो यहाँ पर मेरा ये पैंट बनकर रेडी हो गया, tulip salwar. और अब हम चलते हैं ऊपर का उसका फ्राक बनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए बचे हुए जो कपड़े हैं, यहाँ बॉर्डर के साइड से हम नीचे से ये कपड़ा कट कर लेते हैं, सीधा कर लेते हैं। ये पूरी लंबाई हमने ट्वेल्व इंच की रखी है और चौड़ाई घेर के हिसाब से रख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये अब यहाँ पर जो ये वाला हिस्सा है ना हमारा आंचल आंचल वाले हिस्से को हम इस तरह से कट कर लेंगे और यहाँ पर अच्छे से प्रेस करके अगले इसकी लंबाई हमारी टेन इंच की है और इस तरह से फोल्ड कर लेंगे, फोर फोल्ड। अब हमें यहाँ पर अपना शोल्डर रखना, शोल्डर हमने फाइव इंच रखा है, आर्मोल्स भी हमने फाइव इंच रखा है, सेवन इंच का हमने चेस्ट रखा है, सिक्स इंच कमर है। अब यहाँ पर इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेना है और राउंड कर लेना और इसे कट करके निकाल लेना है। तो मेजर तो मैं अपनी बच्चे के हिसाब से रखी हूँ, अगर आप सबको सेम नाप है तो इस तरह से कर सकते हैं, अगर आपका मेजर अलग है तो अलग रख सकते हैं। पूरी लंबाई हमने ट्वेंटी टू इंच रखा है। अब यहाँ पर हमें अपने गले का नाप लगाना तो दो टू इंच हमने गहराई टू इंच चौड़ाई रखा है और यहाँ पर फ्रंट साइड मैंने टू इंच गहरा टू इंच चौड़ा और बैक साइड हमें छोटा गला रखना है तो मैंने एक इंच का ही रखा है। अब इस तरह से बैक पर पहले कटिंग कर लेंगे, फिर यहाँ से हम अलग कर लेंगे। अलग करने के बाद हमें फ्रंट साइड का गला कट करना है। इस तरह से कटिंग करके हमें निकाल लेना है। अब हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैंने अस्तर भी कट कर लिया है। तो इस तरह से हमें रखना है अस्तर को। अपना मेन फैब्रिक हमें ऊपर रखना है और अस्तर को नीचे, और इस तरह से हमें राउंड में अपने गले के शेप के हिसाब से हमें सिलाई लगा लेनी है। यहाँ पर मेरी सिलाई हो चुकी है। अब इसके बाद हम बीच का cutting करेंगे। तो यहाँ से देखिए बीच का हम कपड़ा इस तरह कट करके निकाल लेते हैं और छोटा-छोटा कट्स लगा देते हैं। सिलाई पे हमारी cutting नहीं होनी चाहिए और सिलाई ना कटे और कट लगा देनी है। अब यहाँ पर आर्मोल साइड भी हमें हमें अंडर ग्राउंड ये सिलाई लगानी है। तो इस तरह से हमें दोनों साइड का आर्मोल से सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर मैंने आर्मोल साइड भी सिलाई लगा लिया, छोटा-छोटा कट लगा लेना हमें, हमारा सिलाई ना कटे। इसके बाद हमें सीधे की तरफ पलटी करना है। तो यहाँ पर इस तरह से हमें पलट लेना है। तो इस तरह से पलटनी करने के बाद हमारा इस तरह से आ गया है। अब बैक साइड भी हमें इसी तरह से सिलाई करनी है। बैक साइड हमें जिप लगानी है तो बैक साइड हमें बीच से कट कर लेनी है।
तो यहाँ से मैंने कट कर लिए दोनों पार्ट को। अब ऐसे रखते हुए हमें इस तरह से सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सिलाई लगा लिया है। अब यहाँ हमें गले की साइड से cutting कर लेनी है, एक्स्ट्रा कपड़ा हमें कट करके निकाल। तो इस तरह से हमें छोटा छोटा कट्स लगाना है। कट्स लगाने के बाद हमें सीधे की तरफ़ पलट कर लेना है। दोनों पार्ट को सीधा हम पलट लिए हैं तो इस तरह से हमारा बैक साइड हो गया। अब हमें जिप लगाना है तो हमने ये जिप लिया और यहाँ पर इस तरह से रखा। दूसरे पार्ट को भी यहाँ से रखते हुए हमें सिलाई लगाना है। तो चलते हैं हम पहले सिलाई लगा लेते हैं। तो पहले वन साइड हमें इस तरह से रख लेना है ऊपर के साइड से और सिलाई लगानी है। तो नीचे तक हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। अब दूसरा पार्ट हमें इस तरह से रखना है। यहाँ पर हमें हाफ़ इंच ज़्यादा कपड़ा इसके ऊपर रख लेना है और इस तरह से पलट लेना है और सिलाई लगा लेना है। तो जिप लगाने का ट्रिक ये अगर आप सबको अच्छा लग रहा है तो कमेंट करके बताइएगा। यहाँ पर देखिए इस तरह से हमने जिप लगा लिया है। एक्स्ट्रा जिप हमें cutting कर लेना है। cutting करने के बाद तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से हमने जिप लगाया। अब दोनों पार्ट को हमें यहाँ से शोल्डर से ज्वाइन कर लेना है। चलते हम पहले ज्वाइन कर लेते हैं। दोनों शोल्डर को हमने इस तरह से रखा और सिलाई लगा लिया। अब यहाँ पर मैंने दोनों पार्ट को सिलाई लगा लिया। अब हमें नीचे का घेर लगाना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से पकड़ना है और छोटे छोटे प्लेट्स लगाने हैं। इस तरह से हमें छोटे छोटे प्लेट्स लगाते जाना है। तो पूरे में इसी तरह से हमें छोटे छोटे प्लेट्स लगाकर सिलाई कर लेनी है। तो चलते हैं हम जल्दी से सिलाई प्लेट्स लगा लगा के कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से प्लेट्स लगाकर सिलाई कर लिया। तो यहाँ पर पूरे में हम इस तरह से छोटे छोटे प्लेट्स हमने हाफ हाफ इंच का प्लेट्स लगाए हैं। तो ये कपड़े के ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपका कपड़ा ज़्यादा है तो इस तरह से प्लेट्स लगा सकते हैं। दूसरे साइड भी हमें सेम इसी तरह से यहाँ पर रखते हुए प्लेट्स लगाकर सिलाई करें। दोनों पार्ट को मैंने रेडी कर लिया है। अब यहाँ पे हम अपना फिटिंग रखेंगे तो फिटिंग अपना हम नाप लेंगे। उसके बाद मेरी ये सिलाई दोनों साइड से हो जाने के बाद ये मेरा कुछ इस तरह से बनकर रेडी हो गया। आप इसका फाइनल लुक देख सकते हैं किस तरह से है। ये हमारी प्यारी कुड़िया पहन कर खड़ी हैं, बहुत खुश होकर। तो आपके घर में अगर बच्चे छोटे हैं तो इस तरह से बना के पहना दी।
तो गाइस ऐसा dress बनाया। साड़ी से वो भी। इतने कपड़े भी नहीं बचे थे मम्मी के पास। साड़ी में चीड़ा लग गया था इसलिए। तो मम्मी को सपोर्ट करिए और बेल आइकन करिए, लाइक भी करिए, सब कुछ।